तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले सवाल को देखो। बेसिकली इसको हम लोग करते हैं कि ये कह रहे हैं कि अगर तुम देख रहे हो यहाँ पे एक सीरीज एलसीआर सर्किट है, तो जो यहाँ पे L दिया हुआ है, capacitance दिया हुआ है, रेजिस्टेंस दिया हुआ, फ्रीक्वेंसी निकालना है, लेकिन कौन सी फ्रीक्वेंसी निकालना, रिजोनेंस फ्रीक्वेंसी निकालना। तो जब यहाँ पे रिजोनेंस होता है, जब एम्पलीट्यूड मैक्सिमम होता है और करंट की वैल्यू भी मैक्सिमम होती है और Z मिनिमम होती है, तो उसको एम्पलीट्यूड बोलते हैं। उस पर XL बराबर हो जाता है XC। I hope कि आपको ये बात पता होगा। XL is equal to omega L, omega naught L और वन अपान ओमेगा नॉट सी। तो यहाँ से ओमेगा नॉट की जो वैल्यू आ जाएगी वन अपान एल सी, ये अंडर रूट। तो यहाँ से जो रिजोनेंट फ्रीक्वेंसी आ जाएगी one upon two pi L C under root. तो यही पूछा जा रहा है। आई होप कि अगर आपको डायरेक्ट फार्मूला याद है तो आप डायरेक्ट भी <laughs> लगा सकते हो, समझ में आ गया। तो अगर मुझे इसको निकालना है तो resonant frequency is equal to one upon two pi, तो टू पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर रख दो बच्चों, और L की वैल्यू रखो, L टेन मिली हेनरी है, मिली मतलब टेन की power minus three multiplied by one micro, तो टेन की पावर माइनस सिक्स, और ये सब कुछ है अंडर रूट, ठीक है। तो यहाँ से जब इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये होगा सिक्स पॉइंट टू एट, ठीक ना, सिक्स पॉइंट टू एट, और इसको मल्टीप्लाई करोगे यहाँ तो ये आ जाएगा टेन और इंटू टेन की पावर माइनस नाइन अंडर रूट, ठीक ना। और यहाँ से इसको सॉल्व करोगे तो सिक्स पॉइंट टू एट और यहाँ से टेन की पावर माइनस एट की पावर वन बाई टू, ठीक है। और ज़्यादा इसको सॉल्व करना पड़ेगा हमें, सिक्स पॉइंट टू एट और वन अपान टेन माइनस का मतलब है, और एट चला गया, टू उधर था, तो ये फोर टाइम्स कट गया, ठीक है, फोर टाइम्स कट गया तो, और ये टेन ऊपर चला जाएगा तो फोर जीरो ऊपर चला गया और नीचे बच गया सिक्स पॉइंट टू एट, और फोर जीरो जाके देख रहे हो किलो बन जाएगा, और सिक्स पॉइंट टू एट में मैं पॉइंट हटा दूँ तो हंड्रेड और हंड्रेड एक जीरो उसमें से, और यहाँ से चार जीरो था, तो ये ये तीन जीरो को मैंने किलो बना दिया, और किलो यहाँ से हर्ट्स और यहाँ से छः सौ अट्ठाईस, तो जब इससे डिवाइड करेंगे तो लगभग एक बार में तो कट जाएगा, उसके बाद पॉइंट आएगा तो फाइव नाइन यहाँ किलो हर्ट्स के आसपास आएगा, जो कि फाइव पॉइंट नाइन ये वाला सोल्यूशन अपना सही है। तो thank you, bye bye, take care.